आप देख रहे हैं जन्नायक एक्सप्रेस न्यूज अयोध्या में महिला आरक्षी के साथ सर्यू एक्सप्रेस में हुई दुराचार इवं जानलेवा हमले के आरोपियों को मुठभेड के दौरान सटीएफ ने गिरफतार किया है सटीएफ ने इनके उपर एक लाख का इनाम घोशित किया था आरोपियों की शिनाख्त महिला आरक्षी ने स्वयम की थी आरोपियों ने महिला के साथ बरबरता करते हुए उस पर चाकू से कई वार कर लूट पाट की थी S.T.F. ने घटना का खुलासा करते हुए बताया कि मुठभेड के दौरान अनीश खान की मौत हो गई लोकल इंटेलिजन्स की मदद से उनकी पहचान की गई जब उन्हें गिरफतार करने का प्रयास किया गया तो वह पुलिस टीम पर फाइरिंग करने लगे पुलिस ने मुठभेड के दौरान दो अन्य आरोपियों को गिरफतार किया है जिन्होंने घटना की बात स्वीकार की है दिना कुनत्यस टीस की रात में सर्यू एक्स्प्रिस ट्रेन में एक महीला हेड कॉंस्टेबल को इंजर्ड करने का प्रक्रण हुआ था जिसमें थाना शेत्र योध्या केंट जी आर्पी में एक मुकदमा दर्ज किया गया था अंतरकर धारा 332, 307, 354 खर में दर्ज किया गया था दौरान विवेचना इसमें धारा 394 की प्रगती हुई थी इसी क्रम में STF की टीम्स लगी हुई थी जिला पुलिस के साथ कहीं सूचना साजा हो रही थी इसे क्रम में काई टेकनिकल और मैनूल इंपुट्स के हिसाब से STF की टीम ने जो विक्टिम थी उनको एक फोटो की पहचान करवाई थी जिसके बेसिस पे फर्दर ड्वेलप करते हुए आयोध्या पुलिस के साथ उन्होंने सूचना साजा की थी इसी क्रम में आज एक सूचना में आयोध्या पुलिस की टीम और STF की टीम ने थाना शेत्र इनायत नगर में एक जगा पे रेड करके अभ्युक्तों की गिरफतारी का प्रयास किया था जिसे क्रम में अभ्युक्तों के दवारा पुलिस टीम पे फाइरिंग की गई जिसमें आत्मरकशार्द पुलिस टीम दो अभ्युक्तों को गिरफतार कर पाई जो की मौके पे इंजर्ड हो गए थे एक अभ्युक्त मौके से फाइरिंग करता मोग भाग गया था उस उक्त अभ्युक्त के लिए कॉडर्णन सर्च ओपरेशन चलाया गया में STFA पूलिस की टीम लगातär लगी रही उस अवारा पूरा के लंदर इनुन दैर में दो ऑइन ऐदर गन्जından आजाद, सन अफ मुक्तार जो की हेदर गन्जं का रहने वाला है और बिशंबर दियाल, सन उफ प्रेम नरायन जो की कूड़े भार सुल्तानपूर का रहने वला ये दोनों इंजर्ड हैं, अंडर ट्रीटमेंट हैं, बाकि जो भी डिटेल्स होंगी उससे आप लोगों को अफगत करवाया जाएगा, स्टीफ और जिला पुलिस की टीम दोनों यहां पे लगे हुएं, और डॉक्टर से बहतरी इलाज का किया जा रहा है, जैसे प्रगती होती आप लोगों को अफगत करवाया जाएगा, ठीक है, घटना में हमारे कुलिस करमी भी घायल हुए, जिसका इलाज चल रहा है, और उसक इस अगस्त को सरीव एक्सप्रेस में एक महिला कांस्टेबल के उपर प्राण धातक हमला हुआ था, इसके लिए उख्याले अस्तर पे भी टीमें बनाई गई थी, शुरुवाती विचना, चुकि ये जी आर्फी का जिरुश्दिक्षन था, उसने प्रारम किया, शासन ने इस प्रकरण को काफी गंभीरता से लिया, इस पे विवेचना STF को ट्रांस्टर की गई, लेकिन हमारी वेलवे की टीम और अस्थानिय टीम, अस्थानिय पुलिस, अयोध्या जिले की तथा अयोध्या रेंज की, तथा गूंडा जन्पत की टीम में भी लगातार इसको बढ़ कर गई थी, इसमें समुचित धराओं में अवियोग पंजिबिक किया गया था, तथा गूएचना के दोरान इसमें 394 तथा 504 ख़ आईपी सी की विर्दी भी की गई थी, इसका स्वता संज्यान भी मानिय उचन्याले प्रयागा इसने किया था, स्टीएफ ने इस सम्वन्द में सूचना देने वाले किसी भी वक्ति के लिए एक लाग के इनाव की गोश्णा भी थी थी, सभी महत्यपून, मानिय तथा टेक्निकल इंटेलिजेंस को अध्यान किया गया, तथा उससे कुछ लाग कर सुचनाय प्राप्त होई, बीती रात, उन सुचनाओं के अधार पर कुछ संदिक्थ लोगों के फोटोग्रास प्राप्त होई, इनकी पहचान पिरता से कराई गई, तथा पहचान होने के बाद, टेक्निकल इंपूर्ट के अधार पर, स्टीएफ, चनपत अयोध्या की एसोजी तथा एसो इनायत नगर ने इनायत नगर खाना छेत्र में एक दमिश्दी, जहां पर दो व्यक्ति किरफ्तार हुए, उन्हें गायल अबस्था में पकड़ा गया, जिन्होंने अपना नाम अनीश खान तथा विशंबर दूबे बताये, अनीश खान हैदरगर थाना छेत्र अयोध्या का रहने वाला था, तथा विशंबर दूबे कुड़े भार थाना छेत्र का रहने वाला है, उसने अपने भागे हुए साथी का नाम अनीश बताया, उस पूरे छेत्र की घेराबंदी की गई कथा सुबा फिर पांच बजे के करी अजुद्या के पूरा कलंदर छेत्र में ही पुना पुलिस के साथ मुद्भेड हुई जिसमें अनीश घायल हुआ जिसे अस्तानीय अस्पतार में ले जाया गया जहां इलाज के दौराण उसके मिर्ट्व हो गया इस परकार इस पूरे पुलिस आपरेशन में तीन लोग मिले इसमें दो घायल अवस्था में गिरफ्तार किये गए तथा एक प्रिक्तिकी इलाज के दौराण मिर्ट्व हो गई जो पुलिस के आपरेशन में लायल हुआ था इन लोगों का तीनों अपरादियों का अपरादे की जिहास भी रहा है अनीश के उपर 6 मुकद में आजाद के उपर 12 मुकद में तथा विशंबर के उपर 3 मुकद में दर्ज हैं यह लोग ट्रेंड में भी अपराद करते थे इन्होंने जूप पार्ट के दौराद जो पूस्ताच हुई है उसके हिसाब से महिला है कांस्टेफल को अकेला देखके अपने दो साथियों के साथ उस पर हमला किया जिसके दौराद महिला इटकांस्टेबल को चोट पहुंची थी और इन लोगों ने अरुद्या स्टेशन पहुंचने के पूरू ही ट्रेन घीरी हुई धीमी हुई थी इन्होंने बताया कि किसी ने संभावतव जेन पूलिंग की थी जेन पूलिंग के कारण ये उतर के चले गए थे इसके दारान इस पूरे विवेक्षना और सफल अनावरन एतु जो टीमें लगी थी उनके द्वारा एकत्रित किये गए साक्ष्यों के अधार पर कि असपर्ष्ट हो गया था कि जो जो चीज़ें इन्होंने पकड़े जाने के बात बताई है उनका मूवमेंट उसी दरीके से दुला है इस प्रकार एक चिनोती पूर्ण हटना का सफल अनावरन उत्तर प्रदेश्ट पुलिस के विभिन इकाईयों ने साच मिल के किया है अब इनको सजा दिलाने की आगी लिपरक्रिया हम लोग के द्वारा की जाई है